अब तक तो सुनते आए होगे ओला के पार्ट्स महँगे, बट कितने महँगे एक एक पार्ट यहाँ पे आप देख सकते हो साढ़े छः हज़ार का सिर्फ वायर यूनिट है बैटरी का। उसी हिसाब से देखा जाए बेल्ट की प्राइस है ढाई हज़ार रुपये। बेल्ट के बिना आपकी गाड़ी चल नहीं सकती। और साथ ही में ये जो पैनल है आप गैस कीजिएगा इसकी प्राइस कितनी होगी। बट इस वीडियो में आपको एक एक छोटे से छोटा सौ रुपये से लेकर इसकी जो प्राइस है जो कि दस हज़ार तक की जाती है एक एक पार्ट की, या अस्सी हज़ार तक की जाती है, वो सब मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा, चाहे आपके पास कोई भी मॉडल है। और ये वीडियो तो यार बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो लाइक और शेयर तो सबके साथ कर ही देना। एस वन एक्स लेने वाले हो, S1 Pro है, जेन वन है, जेन टू है, चाहे आठ साल की वारंटी हो, कुछ भी हो, अगर वारंटी आपकी लैप्स हो गई, आप गलत तरीके से गाड़ी चलाओगे या कंपनी आपको वारंटी नहीं देता, तब तो आपको अपने जेब से ही पैसा भरना पड़ेगा। और इंश्योरेंस में क्लेम नहीं हुआ तो आपके मन में भी आता होगा कि एक दिन मुझे पार्ट्स बदलना होगा तो मुझे कितना खर्चा आएगा। तो सबसे पहले मैं बात करूँ कि ओला की लाइट, चलो ओला की लाइट आपको जितनी प्यारी देखने को मिलती है, आपने कभी सोचा कि इसकी प्राइस कितनी हो सकती होगी? तो मैं आपको आज बताता हूँ। तो जो ये डी आर एल वाला सेटअप है S one pro gen one और जेन टू में, इसकी जो ऑल
प्राइस आती है वो आती है साढ़े पाँच हज़ार से लेकर छः हज़ार रुपये तक का। और जो नॉन डी आर एल सेटअप है, जैसे कि आप देख सकते हो एस वन एयर हो गया, एस वन एस हो गया, उसकी जो प्राइस आती है वो आती है चार हज़ार से लेकर साढ़े चार हज़ार रुपये के बीच में। तो आप सोच सकते हो कि इतने से लाइट का आपको साढ़े पाँच से साढ़े छः हज़ार रुपये देना पड़ रहा है। और अगर ये वारंटी में लैप्स हो गया तो आपको अपने जेब से ही भरना पड़ेगा। अब बात करते हैं हेड से शुरुआत करते हैं, टेल तक का हम पूरे वीडियो को लेकर जाएंगे। ये जो हेड का पार्ट देख रहे हो ये दो हिस्सों में डिवाइड है, एक अपर में और एक नीचे में, जो कि आपको ग्लॉसी फिनिश में दिख रहा होगा, एक मैट फिनिश में दिख रहा होगा। और मैट गाड़ी में ये दोनों ही मैट दिखेगा, बट ये दोनों पार्ट अलग अलग है। बट अगर मैं बात करूँ सिर्फ ऊपर वाले चीज़ का, जो ऊपर वाला पार्ट है, इसकी कॉस्ट कितनी होगी, तो आपको यकीन नहीं होगा, ये ऑलमोस्ट सिर्फ इलेवन हंड्रेड का है और आप इसको ओला के अलावा और कहीं से बाई भी नहीं कर सकते। तो जो ऊपर वाला पार्ट है उसकी सिर्फ कॉस्ट है थाउजेंड रुपीज़ और नीचे वाला का पार्ट में भी फाइव हंड्रेड से थाउजेंड के बीच में ही होना चाहिए। और ये सब आप और कोई दुकान से खरीद ही नहीं सकते, क्योंकि ओला का पार्ट सिर्फ ओला ही आपको असेंबल कर सकता है। और चाहे आप इंश्योरेंस भी क्लेम करोगे तो ही वो ओला की तरफ से ही आएगा, और नहीं क्लेम हुआ तो भी ओला को ही आपको पैसा देना पड़ेगा, तब जाके आपका पार्ट आएगा। अब बात करते हैं डिस्प्ले की। इवन चलो आपका डिस्प्ले खराब होगा तब आपको कितना कॉस्ट पे करना पड़ेगा। तो जो डिस्प्ले का ओवरऑल कॉस्ट है, इसकी स्क्रीन से लेकर मैं इसके जो अंदर की यूनिट की बात करूँ, पूरे के पूरे के सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज़ प्राइस है। और वहीं पर हम बात करते हैं ओला के हेड में आपको जो थ्रॉटल देखने को पड़ता है, इसकी प्राइस कितनी हो सकती है। तो ऑलमोस्ट जो आपका एक्सेलेरेटर थ्रॉटल है उसकी जो प्राइस है आपको फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ पड़ती है। और लेफ्ट साइड में तो आपको देखने को पड़ेगा नहीं, वो तो बस एक कवर है। और ब्रेक लीवर की मैं बात करूँ तो ब्रेक लीवर की जो सिंगल प्राइस आती है वो आती है फोर फिफ्टी और प्लस उसमें जीएसटी ऐड होता है। यहाँ पे ब्रेक लीवर की कॉस्ट आपको ऑलमोस्ट सिक्स हंड्रेड के अंदर पड़ती है, जो कि सिर्फ वन साइड के रहती है। और दोनों साइड का अगर आप लगवाते हो तो आपको थोड़ा सा और महंगा पड़ सकता है। अब बात करते हैं इसमें जो ओला लिखा है वो वाला पैनल कितने का आता होगा। तो इसकी प्राइस आपको एटीन हंड्रेड से लेकर ट्वेंटी वन हंड्रेड के बीच में, यानी कि दो हज़ार के आसपास आपको देखने को पड़ जाती है, क्योंकि यहाँ पे खत्म हो जाती है। बट अगर आप उसके अलग से जो यूनिट देखोगे, जहाँ पे आपके स्टैंड के ऊपर का कवर बोल लो या लेग गार्ड बोल लो, इसकी जो ऑलमोस्ट प्राइस है वो है 1100 सिंगल साइड का, तो आपको दोनों मिला के 2200 पड़ जाएगा। इसकी प्राइस अप एंड डाउन होते रहती है। पिछले बार जब मैंने इसको चेंज कराया था तो 950 का था, बट अभी ये 1100 के आसपास है, तो आपको उतनी थाउजेंड रुपीज़ आप एवरेज को मांग के चल सकते हो। तो यहाँ पे ये पूरा फ्रंट का पैनल खत्म हो जाता है। अब वही हम बात करें कि इसका जो फ्रंट है इसके बैकवर्ड साइड में यहाँ वाला देखें तो ये वाले प्लास्टिक है, ये वाले फाइबर का कितना पार्ट आता होगा। इसकी जो प्राइस है वो आपको सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज़ पड़ेगी, जो कि आपको ऊपर से चालू होकर ये जो कवर दिख रहा है अपना यहाँ तक खत्म है, उसके बाद अपना लेग गार्ड का कवर ही आता है। तो यहाँ पे इसका फिफ्टीन हंड्रेड हो गया और एक एक लेग गार्ड का आपका जो प्राइस है वो आपको ऑलमोस्ट थाउजेंड रुपीज़ एवरेज देखने को पड़ेगा। और जो स्पीकर का कवर है वो पर जो ऊपर का जो कवर है प्लास्टिक का वो आपको one thirty five, one thirty five को ऑलमोस्ट दोनों साइड का देखने को पड़ जाएगा। इसका जो मडगार्ड है फ्रंट साइड का, इसकी जो प्राइस है वो आपको इलेवन हंड्रेड रुपीज़ देखने को पड़ेगी, क्योंकि इसकी क्वालिटी भी आपको अच्छी खासी देखने को पड़ सकती है, चाहे आप कोई भी कलर लो, बट जेन टू का प्राइस आपको अप एंड डाउन हो सकता है। अब यहाँ पे आप जो पैनल देख रहे हो ये पूरा बहुत ही मेन पैनल है, गाड़ी का सबसे मेजर हिस्सा बोल लो। ये पूरी तरीके से कनेक्ट है और ये पूरा राउंड होके जाता है, ये दो हिस्सों में डिवाइड नहीं होता। इसके जो नीचे वाला पैनल है वो आपको दो हिस्सों में डिवाइड होते दिख जाएगा, बट इस पैनल की कॉस्ट आपको thirty five hundred rupees something पड़ती है, चाहे आप कोई भी कलर लो, क्योंकि हर ओला में ये सेम प्राइस ही अप्लाई होगा, चाहे आप एक्स ले लो या जेन टू ले लो, कि सभी में ग्लॉसी फिनिश के साथ या मैट फिनिश के साथ आता है। बट ये जो नीचे वाला पैनल है इसकी एक की कॉस्ट पड़ती है आपको सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज़। वो क्यों? क्योंकि ये यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे ये जाके कट जाता है, तो इस वजह से जो इसकी प्राइस है वो आपको बाकी सब पार्ट के कंपैरिजन में ज़्यादा ही देखने को पड़ेगी, चाहे आप कोई भी कलर लो। जैसे कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था, मैट से लेकर ग्लॉसी कोई भी। वही हम इसकी बात करें इसके सस्पेंशन के प्राइस है, सस्पेंशन इसके 4800 या 600 में पूरी तरीके से बन जाता है। वहीं जेन टू और हमारी एस वन एयर हो गए, इसमें अब आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिलते हैं, जो कि आपको उसमें प्राइस 19-20 का फ़र्क आ सकता है। बट ये वाला जो सस्पेंशन जो कि प्रॉपर जेन वन के लिए, इसकी प्राइस आपको 4600 में कंप्लीट सेटअप देखने को पड़ेगा। और वहीं बात करो एलॉय व्हील की, तो एक साइड का एलॉय व्हील की जो प्राइस है वो आपको 1800 से 1900 के बीच देखने को पड़ेगी। और जो टायर है अगर आप नॉर्मल मार्केट से लगवाते हो तो आपको हज़ार और अच्छी क्वालिटी का 2000 या 3000 के बीच में भी देखने को मिल सकता है। तो टायर की जो प्राइस है वो थाउजेंड रुपीज़ से चालू हो जाएगी, दोनों साइड का नाइन्टी बाई नाइन्टी सेक्शन के जो इसमें टायर आते हैं। और बाकी आप वही दूसरी मॉडल लेते हो जैसे कि एस वन एयर हो गया, एस वन एक्स हो गया, तो उसके टायर की प्राइस आपको इससे तो कम ही देखने को पड़ेगी। जैसे आपके अप एंड डाउन हो सकती है, वो डिपेंड करता है आपके पास कौन सा मॉडल है, तो ज़्यादा फर्क बिल्कुल देखने को नहीं पड़ेगा। अब हम बात करते हैं जो इसका बूट ओपन होता है तो उसमें कितना ही खर्चा आ जाता होगा। आपको लग रहा होगा 100-200 में इसका लॉक आता होगा, बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसका जो बूट का लॉक बोलो या ट्रंक का लॉक बोलो, उसकी जो प्राइस आपको देखने को पड़ती है वो पड़ती है ट्वेल्व हंड्रेड से लेकर थर्टीन हंड्रेड के बीच में। और जो इसमें चार्जेस लगते हैं वो आपको अलग देने पड़ते हैं। तो आपको ये एक हज़ार एक सौ बाईस रुपये दिखा रहा है, तो आपको सौ दो सौ रुपये लगाने का या जब आपकी वारंटी लैप्स हो जाएगी तब आपको पड़ेगा। और ये जो कवर आप देखने को पड़ रहे हो सिंगल कवर ढाई सौ रुपये का आता है। और यहाँ पे जो एप्पल का स्टिकर लगा दी मैंने, उसके पीछे एस वन की ब्रांडिंग है, चाहे इसके पीछे किसी की भी ब्रांडिंग हो, एस वन एक्स हो, S1 Pro हो या एस वन एयर हो, इसकी प्राइस आपको सिर्फ ब्रांडिंग की जो प्राइस पड़ेगी स्टिकर की वो पड़ेगी आपको एटी फाइव रुपीज़। तो वो तो फिर भी सस्ता है, एटी फाइव रुपीज़ का तो यार फिर भी लोग स्टिकर बेच रहे हैं, तो आप सोच सकते हो कितना ज़्यादा मार्जिन में ये गाड़ी को प्रॉफिटेबल होता होगा। अब बात करते हैं इसके सीट की, जो सीट है इसका अठारह सौ रुपये का पूरा सेटअप ये आपको ओला में ही देखने को पड़ेगा। बाहर में आप कोई भी पार्ट इसका बाहर से आप ले ही नहीं सकते, बहुत ही मिनिमल चीज़ है।
आपको देखने को मिलेगा। वहीं ग्रैब हैंडल की बात करूँ तो सोलह सौ रुपये का ग्रैब हैंडल है, चाहे पुराना मॉडल ले लो या जो नया अभी लोहे वाला है उसकी प्राइस भी ऑलमोस्ट फिफ्टीन हंड्रेड से सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज़ पड़ती है। और आपका अगर बेल्ट टूट जाता है, चाहे वो जेन टू का हो या जेन वन वाली गाड़ी है, तो सबका प्राइस सेम है। बेल्ट का प्राइस आपको ऑलमोस्ट ढाई हज़ार रुपये देखने को ही पड़ने वाला है। तो आपका पास कोई भी मॉडल तो इतना ही प्राइस देखने को पड़ेगा। और हब मोटर का सेटअप अलग है तो उसकी प्राइस आपको ज़्यादा देखने को पड़ेगी क्योंकि वो पूरा उसी में। और यह मास्टर सिलेंडर जो कि आपको डिस्क ब्रेक में काम आता है, इसकी प्राइस है फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़। और जो बटन्स आप देख रहे हो, इसका जो ऑलमोस्ट जो पूरा अगर आप सेटअप लेते हो तो एट हंड्रेड में पूरा कंप्लीट हो जाता है, राइट हैंड का लेफ्ट हैंड का। वहीं अगर मैं इसके स्टैंड की बात करूँ तो स्टैंड इसका आपको चार सौ एक रुपये का देखने को पड़ता है। और वहीं अगर आप इसका मोनोशॉक सस्पेंशन लेते हो या हॉरिजॉन्टल वर्टिकल कोई भी सस्पेंशन लेने मार्केट में भी जाते हो या ओला तरफ से भी लेते हो तो आपको करीबन से करीबन दो से तीन हज़ार रुपये इसमें खर्चा करना ही पड़ेगा। तो ये था ओला के पूरे प्राइस का सेटअप। अब मेन मेन चीज़ की बात करते हैं जो ओला में बहुत ज़्यादा महंगी आती है। सबसे पहले तो मोटर का तो आपको वही बीस से तीस हज़ार रुपये देना आराम से पड़ सकता है। उसके बाद जो बैटरी है वो किलो वाट के हिसाब से डिपेंड करती है। जैसे कि फोर किलो वाट बैटरी की प्राइस आपको एटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ पड़ेगी, थ्री किलो वाट बैटरी की प्राइस आपको सिक्सटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ पड़ेगी, मतलब ऑलमोस्ट बीस बाईस हज़ार का फ़र्क है। वहीं अगर आप इसको टू किलो वाट लेते हो तो आपको वो ऑलमोस्ट पचास हज़ार के अंदर ही देखने को पड़ेगी, फोर्टी सिक्स से लेकर फोर्टी फाइव या फिफ्टी के बीच में, forty eight thousand rupees something मैंने कहीं देखा था उसको, तो वो आपको फिफ्टी थाउजेंड के अंदर ही देखने को पड़ने वाली है। तो अगर आप टू किलो वाट लेते हो तो पचास हज़ार का खर्च आएगा, थ्री किलो वाट लेते हो तो आपको सिक्सटी फाइव से सेवेंटी थाउजेंड का खर्च आएगा, और फोर किलो वाट लेते हो चाहे आप S one X four kilo watt ही क्यों ना लो अपनी गाड़ी, तो आपको उसमें एटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ की बैटरी ही डलवानी पड़ेगी और मोटर का कॉस्ट आपको पच्चीस से तीस हज़ार रुपये के बीच में देखने को पड़ सकता है। और अंदर का ये जो बैटरी का जो वायर है इसकी प्राइस आपको ऑलमोस्ट खुद साढ़े छः हज़ार रुपये के बीच में देखने को पड़ सकता है। इवन चूहा काट दिया, कुछ हो गया, कहीं से वारंटी नहीं मिली तो आपको अपने जेब से ही लगाना पड़ेगा इसको। तो यही था ओला का कुछ प्राइसिंग लिस्ट। अब हम बात करते हैं चार्जर की, तो चार्जर का प्राइस आपको फिफ्टीन थाउजेंड से एटीन थाउजेंड के बीच देखने को पड़ेगा। और अगर आप इसको ओवरऑल पूरा पैनल ही चेंज करवाना चाहते हो तो इसकी प्राइस आपको पूरी की पूरी ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ पड़ेगी, चाहे आपके पास कोई भी मॉडल हो। और क्या पता एस वन एक्स में या एस वन एयर में थोड़ा आपको कम भी देखने को पड़ जाए, पर आपको दस हज़ार से चौदह हज़ार के बीच में पूरा पैनल चेंज होता दिख जाएगा। आप अपने हिसाब से कस्टमाइज भी करा सकते हो, मैट ब्लू लगवा सकते हो हेड में, और यहाँ पे जो ओला लिखा है इसका फ्रंट में वहाँ पे आप इसको ग्रीन कर सकते हो। कोई भी कलर आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप कुछ भी अपने तरीके से इसको कस्टमाइजेशन कर सकते हो। बट आरटीओ में ये थोड़ी सी दिक्कत आएगी कलर चेंज कराने में, और कोई इशू नहीं।
आपके डिस्क।
पैड के अगर शू घिस गए हो तो आपको इसमें कितनी प्राइस लगी, आपको लग रहा होगा दो सौ तीन सौ का आता होगा, बट नहीं, साढ़े सात सौ रुपये का बस ये एक साइड का आता है। तो अगर आप दोनों साइड का लेते हो तो आपको पंद्रह सौ रुपये पड़ता है, और वहीं लेबर चार्ज मिला के आपको सौ दो सौ रुपये और ज़्यादा देना पड़ेगा। और मुझे पता है आप लोग अभी तक वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया तो प्लीज़ अपने लव वन के साथ शेयर करना है, वीडियो को सेव करके रखना, चैनल को सब्सक्राइब करो। हम दस हज़ार सब्सक्राइबर बस करने ही वाले, तो सब लोग सब्सक्राइब करो, शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करना ताकि सबको फ़ायदा हो सके। मिलते हैं अगले वीडियो में, थैंक्स फॉर वॉचिंग.